दोस्तों, मैं हूं Rahul sachwani, स्वागत करता हूं आपका आज के इस वीडियो में। अब तक प्लेलिस्ट में हम कुछ एक टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। आज का हमारा टॉपिक है Electric power या विद्युत शक्ति। तो इससे क्वेश्चंस आते हैं जैसा कि कॉम्पिटिशन्स में बहुत ज़्यादा, और नाइन टेंथ में भी ये एक ऐसा टॉपिक है जो फॉर्मूले शायद हम रट लेते हैं बट मज़ा नहीं आता। तो खैर हम धीरे धीरे उसको पूरा का पूरा समझने की कोशिश करेंगे। मैं सीधा आपको विद्युत शक्ति बताने से पहले थोड़ा सा बेसिक्स बताना चाहूँगा कि भाई इससे पहले अगर हम पिछली क्लासेस का कुछ याद करें तो हमारे को वर्क भी काम में आएगा, जो कि हमारा कार्य है। और हमें थोड़ा और ज़्यादा कुछ नहीं तो इनका कम से कम मात्रक याद कर लेना चाहिए। तो इसका मात्रक है हमारे पास में, वो है जूल, जो कि कुछ इस तरह से है, या जिसको हम सिंपली जे से लिखेंगे बस और कुछ नहीं। उसके अलावा हमारे पास आ, कुछ एक जो भौतिक राशियाँ हम अभी तक काम में ले चुके हैं, जैसे हम विद्युत विभवांतर की बात कर चुके हैं, तो V बराबर जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो होता है W बाय Q। ये हमने शुरू शुरू में ही समझा था कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो असल में काम के बराबर है, और किसको ले जाने के लिए किया गया काम, चार्ज को या एकांक आवेश को ले जाने के लिए किए गए काम के बराबर है। और उसके अलावा अब जैसे इसका भी हम अगर मात्रक की बात करें पोटेंशियल डिफरेंस की, तो ये होता है वोल्ट। उसी तरह से अगर हम पिछली क्लासेस में बात करें या जो हमने अभी पढ़ा है उसमें हम करंट के बारे में भी बात कर चुके हैं। आई का मात्रक है हमारे पास, सूत्र है Q बाई टी, और मात्रक है हमारे पास एम्पियर, ए लिखते हैं हम लोग केवल, जहाँ पर Q का मात्रक जो है वो है कुलाम और T का मात्रक है सेकंड, जैसा कि चलता ही है। देखो मैं आपको एक बात बता दूं पहले कि इससे पहले एक वीडियो है, मैं आपको यहीं लिंक दे रहा हूँ, नीचे लिंक भी डाल दूंगा मैं, कार्य ऊर्जा एवं शक्ति, वो आप जाकर ज़रूर देख लें। वहाँ पर अपन ने कार्य वर्क के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस किया है, और ये जो शक्ति है power, उसके बारे में भी हमने खूब अच्छा डिस्कशन किया है। यहाँ पर बस हम विद्युत शक्ति की बात करने वाले हैं, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आप वो वीडियो देख करके आए हैं। तो आप देखो यहाँ पर क्या है कि भाई जो power का फॉर्मूला है वो क्या है, वर्क बटा टाइम। ये हमने वहाँ उस वीडियो में समझी ये बात, और ये क्यों निकाल रहे हैं, ताकि हम दो चार पांच चीज़ों के बीच में कंपेयर कर सकें कि भाई किसकी power ज़्यादा है किसकी कम है। काम तो सारे बराबर कर रहे हैं, लेकिन हाँ ऑब्वियस सी बात है टाइम अलग अलग ले रहे हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि एक समय में, एकांक टाइम में, एक सेकंड में मान लो कोई जो है कोई भी चीज़ वो कितना काम कर रही है वही क्या कहलाती है power. तो क्या कह रहे हैं, परिभाषा भी क्या हो गई हमारे पास, एकांक समय में किए गए कार्य को ही हम लोग क्या कहते हैं, शक्ति। तो हमने कहा ये फॉर्मूला है, तो अब इस फॉर्मूले को यहीं अप्लाई करके देखो फिर भाई आप यहाँ से क्या लिख सकते हो, W बराबर Q इंटू we लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? हमने कहा हाँ जी बिल्कुल लिख सकते हैं, क्या दिक्कत है। तो यहाँ रख के देखते हैं ना फिर अपन, क्या दिक्कत ही क्या है उसमें। W की जगह रख लेते हैं Q इंटू we और बटे में अपने पास क्या चल रहा है T। हमने कहा यहाँ कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है, कैसे देखो कैसे, इसको यूं लिख सकते हैं अपन, into V. बोले हाँ जी बिल्कुल लिख सकते हैं। ये देखो आप, ये इसको, ये चीज़ जानी पहचानी लग रही है हमें। क्या है ये, क्यू बाई टी तो क्या होता है भाई, आई होता है ना, तो इसकी जगह आई लिख दो, तो हमारे पास क्या आ गया, V into आई लिख दो या आई इंटू we लिख दो, बात एक ही है। तो हमारे पास आप ध्यान से देखोगे ना तो power का एक सूत्र आ गया, वो क्या है, P बराबर V into I, P बराबर V into आई। अच्छा ठीक है, तो अब मात्रक बना के देखते हैं अपन। भाई ये power है तो ये जो V है इसका तो मात्रक क्या हो जाएगा हमारे पास में, वोल्ट, और I का क्या हो जाएगा, एम्पियर। तो power का एक मात्रक हमारे पास क्या है, वोल्ट एम्पियर। अब देखना ध्यान से, यहाँ हम इससे पहले एक और चीज़ पढ़ चुके हैं कि बराबर भाई जो ओम का नियम है वो क्या बोलता है, V बराबर है I into are. तो अब आप गहराई से सोच के देखो, अगर इस V की जगह मैं क्या लिख दूं I R, तो मेरे को एक और सूत्र मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा। तो जैसे मान लो ये हमारे पास तो पहला सूत्र आया, एक और बना के देखते हैं यहाँ से कि भाई P बराबर क्या हो जाएगा, V की जगह अपने को क्या रखना है, I R into I तो है ही अपने पास। तो एक और सूत्र क्या बन गया, ध्यान से देखो आप कि P बराबर आई स्क्वायर आर. भाई देखो रटने का तो काम है ही नहीं, आपको अगर समझ में आ रहा है ना तो आप दो ही मिनट लगती है फॉर्मूला बनाने में। आप इसको दो बार रिवाइज कर लो, दो बार तीन बार वीडियो को देख लो, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो आप में से किसी के दिमाग में यहाँ पे ये भी हो सकता है कि भाई आपने तो V का मान रख दिया, लेकिन नहीं अगर मेरे को जी I का रखना होता तो, तो बोला कोई बात नहीं, एक बार और रख के देख लो, कोई झगड़े वाली बात थोड़ी है इसमें कि इसी सूत्र में आप V की नहीं रख रहे हो मान, किसका मान रखोगे, I का, रख के देख लो। तो बोले क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पे एक और हमारे पास मिल जाएगा, क्या बोला P बराबर किसकी जगह रख रहे हैं, I की जगह, तो V, तो V तो ऐसे का ऐसे, और I का मान उधर ओम के नियम से कितना आता है अपने पास, V बटे R। तो जी हमें क्या देखो मिल जाएगा यहाँ पे, P बराबर V स्क्वायर बटे R। और अगर मात्रक की बात अगर आप यहाँ करो तो यहाँ मात्रक होगा भाई, इसका तो है एम्पियर स्क्वायर और आर का होता है ओम। लेकिन अभी मात्रक को भी अपन जोड़ेंगे लास्ट में ले जाकर के, हम इतने सारे मात्रकों की बात नहीं करते। ये सारे मात्रक जो है ना शक्ति के, जो हम पहले पढ़ चुके हैं, शक्ति का जो मात्रक है वो मेन जो मात्रक है वो होता है हमारे पास वाट, और यही होता है, ये भी वाट ही है, ये दोनों मिला करके भी, और ये भी वाट ही है, ऐसे वाट में वाट में ही चल रहा है सारा सारा। यहाँ पर भी भाई ये इतने अलग अलग फॉर्मूले बनाए क्यों हैं, अगर सोचने की बात हो तो बोले इसलिए बनाए हैं कि मान लो कोई क्वेश्चन है जहाँ पे आपको करंट दे रखी है आई और आपको प्रतिरोध दे रखा है, बोल रहा है शक्ति बताओ। कोई क्वेश्चन है आपको शक्ति दे रखी है और प्रतिरोध बोल रहा दे रखा है, बोल रहा है पोटेंशियल बताओ, विभवांतर बताओ, पोटेंशियल डिफरेंस। कोई क्वेश्चन है जिसमें आपको वी और आई दे दिया, बोल रहा है पोटेंशियल बताओ। तो भाई इतने सारे फॉर्मूले इसलिए हैं हमारे पास में। अब एक और भी फॉर्मूला है और उसके लिए हम यहीं से शुरू करेंगे अपनी बात को तो देखो दोस्तों भाई क्या मैं आपको एक अच्छे से एक चीज़ समझाना चाह रहा हूँ पहले कि भाई असल में जो कार्य होता है ना, वर्क डन, वो एनर्जी के बराबर होता है। किसके? ऊर्जा के बराबर होता है, या जिसको हम बोलेंगे कि एनर्जी के बराबर होता है। समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि आप जितना काम करोगे उतनी तो ताकत आपने लगाई ना, उतनी तो ऊर्जा लगाई, या आपने जितना एनर्जी लगाई है उतना ही काम हुआ है। ये तो मतलब बहुत लॉजिकल simple सी बात है समझने वाली कि हाँ ये simple है। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं इसी वाली चीज़ में यहाँ ऐसा लिख सकता हूँ क्या कि P बराबर जो है वो है मेरा E बटा T, क्योंकि भाई आप ही ने बोल दिया कि कार्य तो बराबर है और दोनों का जो मात्रक है दोस्तों वो भी कमाल की बात है, एक ही होता है और वो क्या होता है, जूल। तो उससे भी कोई दिक्कत नहीं अपने को कि भाई हाँ ऐसे लिख सकते हैं। और हमारी किताबों में तो एक कदम हम और आगे गए हैं। क्या आगे गए हैं, हम कह रहे हैं कि ये जो ई है ना, असल में देखा जाए तो हीट एनर्जी, जैसे अभी हम क्या बात करने वाले हैं जूल के तापन नियम की या जूल्स लॉ ऑफ Heating की। वो Heating का लॉ क्या है कि भाई तार है, अपन कोई चीज़ चला के रखता है, मान लो फ्रिज है अपना, कोई भी ऐसा प्रिंटर विंटर चला के रखता है खूब एक दो घंटे, तो उसका तार वार गर्म हो जाता है। सही बात है। तो गर्म क्यों हो रहा है? तो वो गर्मी वाली ऊर्जा है ना, हीट एनर्जी है ना। तो हमने कहा यहाँ पे जो एनर्जी है ना वो किस फॉर्म में है हमारे पास में, एच की फॉर्म में है। तो इसी सूत्र को हम एक और नाम दे दिए, बोला कि ऐसा कोई दिक्कत नहीं, ऐसे भी लिख लो, मतलब एक ही चलेगा वो, उसमें कोई ज़्यादा वाली भारी वाली बात नहीं। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, वाह, ये तो समझ में आ गई अपने को बात। अब देखो ध्यान से, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, एच बराबर जो है वो क्या हो जाएगा, पी इंटू टी। समझो उस बात को, ये गहरी चीज़ है। देखो अगर टाइम नीचे है इसके हीट के या वर्क के या एनर्जी के, तो वो किसका मात्रक बना रहा है, शक्ति का। लेकिन और शक्ति का मात्रक ऊपर अपन ने देखा था, क्या नाम दिया था इसको अपन ने, वाट। तो शक्ति का मात्रक क्या है, वाट, और टाइम का क्या है, सेकंड। तो अगर आपको कहीं वाट सेकंड लिखा हुआ दिख जाए और अगर आपसे पूछ रहा है कि किसका मात्रक है, तो बच्चे क्या करते हैं, वाट देखते ही कंफ्यूज, वाट देखते ही बोलते हैं power है तो। लेकिन नहीं, अगर वाट के साथ क्या हो, टाइम भी हो, तो वो किसकी यूनिट हो जाती है, एनर्जी की, वर्क की, या यहाँ पर हीट एनर्जी की बात कर रहे हैं अपन। तो बोला हीट एनर्जी की, तो हमने कहा अच्छा आ गया है तो फॉर्मूला। तो हमारे बुक में क्या है, हमें कुछ एक फॉर्मूलाज दे रखे हैं, समझना कैसे। अब ये हो गया हमारा बेस यहाँ पर, क्या इसको लेकर के अपन एक आध फॉर्मूला बना सकते हैं। देखना दोस्तों कैसे बना रहे हैं। पी की इतनी सारी वैल्यूज है अपने पास में, तीन तीन वैल्यूज है यार पी की, कोई सी भी उठा उठा के रखो ना इसमें। तो बोला पी की चलो पहले अगर हम यहाँ से उठावें तो जो एच है, या जिसको हम क्या कह सकते हैं, डब्ल्यू भी कह सकते हैं, या जिसको हम ई भी कह सकते हैं। देखो कंफ्यूज नहीं होना, बस ये बात समझनी है भाई, जितनी एनर्जी लगा रहे हो उतना ही काम हो रहा है और उतनी ही गर्मी बाहर आ रही है, ऐसे मान लो उसको। भाई ये नियम यही बता रहा है कि कितना जो है हीट बाहर आ रही है। तो हमने कहा अच्छा ठीक है, तो मैं ये नहीं लिख रहा अभी हाल फिलहाल, मैं ऐसे लिख रहा हूँ बस इसको। तो P का मान देखो रखते रहे, यहाँ से रख रहे हैं, तो P की जगह आ गया वी आई, और ये क्या है यहाँ पे T चल ही रहा है पहले से, और यहाँ पर टी चल ही रहा है पहले से, तो वी आई टी. तो एच का एक सूत्र क्या है अपने पास में, बोला वी आई टी, मान लो ये एक सूत्र आया। बोले अच्छा नहीं नहीं, अगर दूसरा वाला मान रखते, कौन सा, ये वाला मान रखते, तो पी की जगह क्या हो जाता, आई स्क्वायर आर टी। तो बोले ये कौन सा मान आ गया अपने पास, दूसरा। और अब अगर आपको समझ में आया होगा कि यही हमारी किताब में क्या दे रखा है, जूल का तापन का नियम। वैसे इसको एक और तरह से भी करते हैं, मैं आपको वो भी बता रहा हूँ अभी। और यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, समझो इस बात को कि एच अगर बोला ये वाला मान रखते तो क्या होता, तो बोले लो लिख लो V square upon R into T, क्या हो जाता, V square upon R P की जगह इंटू टी तो चल ही रहा है, तो ये हमारे पास तीसरा मान आ जाता है किसका, हीट का। अब देखो जैसा क्वेश्चन दे रखा है वैसे दिमाग लगाना है अपने को। भाई अगर हमें मान लो कि ना वी आई और टी दे रखा है, बोल रहा है हीट बताओ, इससे बता देंगे। और इसका मात्रक देखो, सोचो क्या होगा, वी और आई से तो अपन, या आप इतना दिमाग लगाना, ये है हमारे पास मात्रक वाट सेकंड, ठीक है। बोला अगर आई दे रखा है, आर दे रखा है, टी दे रखा है, एच पूछ रहा है तो ये लगा देंगे। बोला वी और आर और टी दे रखा है तो ये लगा देंगे, मतलब उस हिसाब से अपन इसको एडजस्ट कर लेंगे। तो देखो इसको एक बार, फिर आगे बढ़ रहे हैं अपन। तो भाई हमें क्या किताबों में ऐसे भी दिया होता है, क्या चीज़, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, जूल्स लॉ, मैं बात कर रहा हूँ जूल्स लॉ ऑफ Heating, जिसका हिंदी में नाम है जूल का तापन नियम। भाई देखो फॉर्मूला तो अगर आप सीधा याद रखना चाहो तो वो क्या है कि बराबर एच जो है ना, हीट जो है वो किसके बराबर होती है, I square R into T. अब भी अभी अपन ने तो फॉर्मूला बनाना ही सीख लिया, समझना तो छोड़ो, बनाना ही सीख लिया। किताबों में कैसे दे रहा होता है भाई साहब, जो एच है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है करंट के वर्ग के, आई का स्क्वायर के। जो हीट जो बन रही है ना भाई, करंट जितनी ज़्यादा होगी ना तो उसके स्क्वायर के प्रपोर्शन में हीट बढ़ जाएगी। तो जितनी ज़्यादा करंट जाएगी उतनी ज़्यादा हीट आएगी उस तार में। बोला एक समीकरण नाम दिया, बोले जो हीट है ना ये किसके प्रोपोर्शनल है, प्रतिरोध के भी। बोले जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उतनी ही ज़्यादा उसमें से हीट आएगी। ध्यान लगाना, दिमाग सुनना। पहले वैसे तो हम डिस्कस कर चुके हैं कि आर का ही एक स्पेसिफिक केस है जिसको हम रो रेजिस्टिविटी नाम दिए थे पिछले वाले में जब पढ़े थे तो पहले से। <clears throat> तो देखो हमसे क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में कि भाई वो जो हीटर है अपना, या जो हाथ तपने के लिए हीटर Electric आता है अपना, या अपनी जो आयरन है प्रेस करने के लिए, बोले उसमें कैसा धातु काम में लेना चाहिए, या जो भी मटेरियल आप काम में लेना चाहिए वो कैसा होना चाहिए। तो हम उसको बोलते हैं कि भाई साहब उसका रेजिस्टेंस कैसा होना चाहिए, प्रतिरोध ज़्यादा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जूल के तापन नियम से साफ साफ हमें दिखने में आ रहा है कि अगर आर ज़्यादा होगा तो एच भी ज़्यादा होगा, अगर रेजिस्टेंस उसका ज़्यादा होगा तो उसमें गर्मी भी ज़्यादा आएगी। तो जिसमें से गर्मी ज़्यादा चाहिए अपने को, उसमें क्या होना चाहिए, हमारा रेजिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए। दूसरी चीज़ बोला, तीसरा बोला हमने कि जो एच है ना ये टाइम के भी प्रोपोर्शनल है। ये इसका अब मैं आपको रिसेंट एक एग्जांपल देता हूँ, जहाँ मैं एक जगह पढ़ाता हूँ, वहाँ क्या होता है कि वहाँ बाहर से वायरिंग थोड़ी पुरानी की हुई है, अंदर चेंज हुई, हाँ हालांकि तो अंदर एसी चल रहे थे दो दो बड़े बड़े। अब क्या होता है जैसे ही वो कुछ ज़्यादा देर तक तीन चार घंटे पाँच घंटे मान लो एसी चल जाता है ना दोनों, तो बाहर वायर जल जाता है। तो क्या हो रहा है धीरे धीरे करंट बहुत ज़्यादा अगर करंट आनी पड़ रही है उस पुराने वाले बाहर वाले वायर में से, तो एकदम से नहीं जलेगा वो, गर्म होता जाएगा होता जाएगा होता जाएगा होता जाएगा, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा उतना ज़्यादा गर्म होता जाएगा। तो इतना गर्म हो जाएगा लास्ट में आकर के कि उसके चारों तरफ का वो जो रबड़ है वो पिघल जाएगा और तार टूट जाएगा, शॉर्ट सर्किट या ओवरलोडिंग होने के कारण शॉर्ट सर्किट हो जाएगी, जो भी है। तो क्या कहना चाह रहे हैं कि भाई हीट का ऐसा कुछ नियम है, तीनों समीकरण को अगर अपन जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा कि H directly proportional to I R square R T, और इसी को ही हमने क्या बोल दिया कि भाई वन आता है यहाँ पर जो कांस्टेंट है, तो यही हमारे पास जो फाइनल फॉर्मूला है हमें मिल जाता है किसका, जूल के तापन नियम का। तो आप ऐसे समझो, आप वैसे समझो पूरा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा ज़्यादा। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ पहले, फिर हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ यूनिट के बारे में। यूनिट इकाई, या जिसको अपन को और सही समझने के लिए समझना चाहिए kilo watt hour, kilo watt hour. अब मैं आपसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि भाई ये किसकी यूनिट है, ये जो मैंने इकाई लिखी है ना, ये किसका मात्रक है? तो किसका मात्रक है ये वाला आपके मन पे आ जाना चाहिए, ये हीट का या एनर्जी का या कार्य का मात्रक है। अब वो चीज़ कैसे, क्योंकि देखो आप ये जो किलो लिखा है ना मैंने, ये किलो, इसका सिर्फ एक ही मतलब होता है हज़ार, इसका और कोई मतलब नहीं है इस दुनिया में, आप समझ के चलो इस बात को। आजकल वो नए अपन पार्टी भी करते हैं कोई लोग, तो क्या बोलते हैं टू के नाइनटीन, मतलब दो हज़ार उन्नीस की पार्टी कर रहे हैं। तो के का मतलब और कुछ भी नहीं है, हज़ार, किलोग्राम, के का मतलब हज़ार ग्राम, तो के तो नंबर है एक और कुछ नहीं है, ऐसा मान के चलो। ये जो डब्लू है ये क्या है, power, शक्ति की बात हो रही है, और ये आर ये जो है ये क्या है, टाइम, तो power इंटू टाइम चल रहा है, power तो है डब्ल्यू और ये है हमारे पास सेकंड। तो ये यूनिट पहले भी अपन बात कर चुके हैं किसकी होती है, हीट की, एनर्जी की या वर्क की। यहाँ पर बस फर्क क्या है, यहाँ सेकंड है और यहाँ पर ऊपर वो क्या है, आर है, ये फर्क है। तो ये क्यों? तो भाई बात ये हुई कि इनको मान लो हमारे क्या घर का हीट या जो एनर्जी अपन काम में ले रहे हैं ना अपन, भाई अपने सारे जो एक महीने का अपन बिजली जला रहे हैं, तो भाई क्वेश्चन भी कितनी एनर्जी जलाई तो उस हिसाब से बिल लें अपन से। देखो power तो क्या है, एक सेकंड में कितना हुआ वो उसकी बात नहीं कर रहे, बोल रहा है यार एक महीने में आपने दो महीने में कितनी जलाई उसके हिसाब से आप हमको बिल दोगे। तो कितना वाट जलाया या कितना यूनिट जलाया हम बात करते हैं ना, कितना एनर्जी हमने यूज़ करी कितने टाइम में, वही क्या है हमारा यूनिट है, वही क्या है हमारी एनर्जी है। तो अब ये वाली मात्रा हमने क्यों बनाया ये समझते हैं अपन।
कि ये जो मात्रक है ना वाट सेकंड, ये बहुत छोटा पड़ रहा था, बहुत छोटा। मतलब मान लो अगर हमें वाट सेकंड में बात करनी होती तो हम ऐसा बोल रहे होते यार पिछले महीने कितने वो जलाई बिजली, तो हम बोलते यार उसको देख हमने पिछले महीने सात करोड़ छियासी लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ अस्सी जो है ना वाट सेकंड यूज़ की एनर्जी, तो उसका दिमाग ख़राब, करोड़ करोड़ में चल रहा होता तो दिमाग ख़राब हो जाएगा ना। तो उन्होंने बोला यार इसको छोटा करो, ये जो यूनिट है ना इसको आप क्या करो छोटा। तो छोटा करने के लिए हमने क्या किया, इसमें किलो लगा दिया और सेकंड की जगह पर अपन क्या लेकर के आ गए आर. देखो इसका मतलब क्या है कि नंबर हमें कम लिखना पड़ेगा और यूनिट बड़ी हो गई। देखो कैसे समझना, अपन इसको लेकर के चलते हैं भाई, ये एक किलो वाट आर का मतलब क्या है हम उसको समझते हैं। तो हम कह रहे हैं किलो की जगह तो हम क्या लिख सकते हैं हज़ार, अभी अभी सीखा आपने, और इसको मान लो यूं ही चलने दो वाट आर, सही बात है। लेकिन हमको आर पसंद नहीं है, हमने कहा हमको तो बचपन से सेकंड पसंद है, तो लिख के देख लो भाई। एक बात बताओ मेरे को, एक आर में कितने सेकंड होते हैं? तो बोला कितने होते हैं छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड। तो लिखो देखिए कितना आया हमारे पास में आंसर, तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स एक दो तीन चार पाँच, और हो जाएगा वाट सेकंड। देखो वाट सेकंड आ गया हमारे पास वापस से, और इधर चल रहा है हमारे पास वन किलो वाट आर. और इसको अगर अपन ध्यान से देखें तो यूँ लिख सकते हैं three point six into ten की power पाँच और एक छः वाट सेकंड। देखो आप खुद भाई, वो तो मैंने एक पॉइंट लगा दिया, दस की power छः लिख दिया। आप खुद सोचो एक किलो वाट आर का मतलब क्या है, छत्तीस लाख, या हम क्या कह रहे हैं थ्री पॉइंट सिक्स गुणा दस की घात छः वाट सेकंड। तो ये बहुत छोटा है ना, आप समझो इस बात को। इस पूरे को लिखने की जगह आप क्या लिख लो वन किलो वाट आवर, और इस वन किलो वाट आवर को ही हमने क्या नाम दिया है यूनिट। घर पे जो मीटर देखने आता है अपना, उसको पूछते हैं ना हम कितने यूनिट जली है भाई साहब, तो कहता है हाँ इस बार सौ जली है, इस बार डेढ़ सौ जली है, दो सौ जली है। तो वो इसी यूनिट की हम लोग बात कर रहे होते हैं। यही हमारी क्या है कॉमर्शियल यूनिट है, तो जिसको छोटा करके हमने इस तरह से बनाया कि हमें नंबर कम बोलना पड़े, सौ दो सौ तीन सौ में काम हो जाता है अपना, हज़ारों लाखों करोड़ों में नहीं जाना पड़ता। अब हम जल्दी से दो क्वेश्चन ले रहे हैं। तो देखो दोस्तों, एक क्वेश्चन है मेरे सामने, ये कह रहा है NCERT का क्वेश्चन है दसवीं क्लास का, कि भाई हमारे पास एक Electric बल्ब है जिसको हमने 220 वोल्ट के जनरेटर से जोड़ा हुआ है। द current, जो करंट है हमारे पास है वो 0.5 एम्पियर। तो देखो क्या क्या दे रखा है अपने को, बल्ब है और हमें पोटेंशियल डिफरेंस जो विभवांतर है वो तो इसने 220 वोल्ट दे रखा है। देखो अपने को अगर कभी-कभी हो सकता है आगे लिखे हुए से समझ में नहीं आया, लेकिन हमें मात्रक से समझ में आ जाना चाहिए कि किसकी बात कर रहा है वो। तो बोला 220 वोल्ट का है और उससे जोड़ रखा है अपन ने बल्ब को, और करंट उसमें कितनी जा रही है, जो आई है ना वो उसमें जा रही है जीरो पॉइंट पाँच जीरो एम्पियर। अब देखो एम्पियर से समझ में आ गया ना कि यार ये करंट की बात कर रहा है, वोल्ट से समझ में आ गया, पोटेंशियल की बात कर रहा है। कह रहा है power कितनी है बल्ब की, तो कह रहा है power कितनी है। अब हमें दिमाग लगाना है, ऐसा power का सूत्र चाहिए हमको जिसमें V और I से अपनी power निकल जाए, V हो I हो और अपना काम हो जावे। तो अच्छा हमने कहा अभी निकाले थे पीछे अपन ने, तो P का एक फार्मूला है V I, आप पीछे जाकर देख सकते हो। तो क्या कह रहे हैं V इंटू आई, सीधा सीधा काम हो गया अपना। V रखा 220, I रखा 0.50, इसको किया गुणा अपन ने, 110, और ये power का जो मात्रक है वो है हमारे पास, तो हमारा काम हो गया यहाँ पर, ये हमारा आंसर आ गया। अब देखो ये क्वेश्चन मैं चाहता ना अपने को थोड़ा घुमा सकता था, कैसे घुमाता अपने को समझना इस बात को कि ये एम्पियर में नहीं देता और मान लो इसकी जगह क्या लिख देता हमारे को, ये क्या देता कि ना 500 मिली एम्पियर, मतलब कुछ भी चेंज कर देता, जरूर नहीं ऐसे कि यार 500 मिली, अबे मिली घुसा दिया ना इसने बीच में, मतलब क्या किया जो मात्रक है वो उसको स्टैंडर्ड नहीं रखा इसने, अपने हिसाब से ऊपर नीचे कर दिया। तो एग्जाम में हमारा तो क्या दिमाग काम करेगा, हाँ Current है वोल्ट है गुणा कर दो खत्म, नहीं समझना इस बात को। हम ये कैलकुलेशन करके तभी मात्रक सेम लिख सकते हैं जब हमारी ये जो यूनिट्स हैं वो कैसी हो, स्टैंडर्ड, भाई वोल्ट का वोल्ट होना चाहिए, एम्पियर का एम्पियर होना चाहिए, तो ही काम होगा। अब ये नहीं था तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो हमें फिर पता होना चाहिए कि भाई एक मिली एम्पियर होने का मतलब क्या होता है। तो वो एक अलग टॉपिक है कन्वर्जन का, जिसके अपन पहले भी बात किए हैं तो आपको बताने के लिए। अब एक और क्वेश्चन हम लोग ले रहे हैं, ध्यान से मैं इसी इसको मिटा रहा हूँ। हम्म, एक क्वेश्चन क्या अपने पास कि एक इलेक्ट्रिकल रेफ्रिजरेटर है, फ्रिज है अपना, जो रेटेड है 400 वाट। रेटेड का मतलब क्या है, जैसे बल्ब लाते हैं अपन तो उस पर लिखा हुआ है कि 200 मतलब 20 वाट है या 10 वाट है या 5 वाट है। उसका मतलब क्या है कि अगर आप, और आगे लिखा हुआ होता है कि अगर आप इसको 220 वोल्टेज पर चला रहे हो, भाई 220 पर चला रहे हो तो वो 5 वाट कंज्यूम करेगा, मतलब प्रति सेकंड 5 वाट वो 5 जूल जो है वो एनर्जी को कंज्यूम करेगा। अब क्या कह रहे हैं कि अगर आप 220 पे नहीं चला रहे तो यार आपकी मर्जी, आप 150 पे चला रहे हो तो हमने जो बताया वैसे काम नहीं करेगा, वो कुछ और देगा, समझ रहे हो इस बात को। तो इसीलिए रेटेड का मतलब हमेशा बस ये है कि भाई लिखा हुआ तो है कि 400 वाट कंज्यूम कर रहा है। अब ये क्या दे रखा है power, भाई बल्ब की power, हमारे यहाँ रेफ्रिजरेटर की power कितनी दे रखी है 400 वाट। कब वो आगे लिखा हुआ होगा कि 220 पर कि 140, तो उसका टेंशन नहीं लेना। भाई चलाओ तो अपन कितने पर पे, अपनी मर्जी है वो तो। क्या कह रहा है, ऑपरेट कर रहा है 8 घंटा एक दिन में, तो इसको कितनी देर के लिए चला रहे हैं, टाइम एक दिन में है ना, डे में, एक दिन में कितना, 8 घंटा, इसको 8 घंटे तक अपन चला रहे हैं एक दिन में। तो कह रहा है कितना कॉस्ट लगेगा जो पूरा का पूरा एनर्जी उसमें से लेंगे अपन अगर 30 दिन तक इसको चलाएं। कितने दिन तक, टोटल टाइम की अगर बात कर रहे हैं तो वो कितना है, 30 दिन, या डेज लिख लेते हैं अपन, 30 डेज। अब हमें तो आवर्स में देखना पड़ेगा कितना है पूरा का पूरा। और इसने एक और बात बोली है कि जो यूनिट का प्राइस है ना, एक यूनिट, उसके लिए हमें कितने देने पड़ रहे हैं, ये कह रहा है 3 रुपये। यूनिट है ये किसके बराबर होता है, किलो वाट आर के। तो हमें यही चीज़ निकालनी है। और ये किसकी मात्रक है, एनर्जी का। हमें एक बात अभी समझ में आई गई थी ना कि क्या निकाल रहे हैं हम लोग असल में, यहाँ पर एनर्जी निकाल रहे हैं, P इंटू टाइम। तो हमने कहा अच्छा एनर्जी का सूत्र पता है अपने को क्या होता है, P इंटू टाइम, power गुणा समय। तो हमने कहा यार power तो ठीक है हमारे को पता है 400 वाट है, टाइम का टोटल टाइम नहीं बता, मतलब कह रहा है एक दिन में तो आठ घंटे, तीस दिन में फिर कितना हो जाएगा? तो हमने कहा यार ये तो simple है, इसमें क्या है, आप इन दोनों को गुणा कर दो तो आपको टोटल टाइम पता चल जाएगा ना कि तीस दिन तक कितने घंटे चलाया आपने। तो आपने कहा कि इन दोनों को गुणा किया तो ये हो जाएगा दो सौ चालीस घंटे। इसको सॉल्व करेंगे अपन, हल करेंगे इसको, तो अपने को क्या मिलेगा, इसको गुणा करेंगे अपन छियानवे हज़ार वाट आर, दो जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ से आ गया। अब देखो इंटरेस्टिंग बात क्या है, वाट आर तो आ गया लेकिन किलो नहीं है ना अपने पास अभी भी, तो किलो को लेकर के आना है अपने को। तो किलो को कैसे लाएं यहाँ पे, तो उसके लिए एक चीज़ को समझना, एक छोटा सा कंसेप्ट बता रहा हूँ। मान लो एक्स कोई नंबर है, इसको ऊपर नीचे अगर किसी नंबर से गुणा करेंगे तो इस पर कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो बोले नहीं, क्योंकि दस से दस तो वैसे ही कट जाएगा ना। सेम नंबर से अगर आप ऊपर से नीचे किसी संख्या को गुणा कर रहे हो तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब यहाँ पर हमें के लाना है, किलो का मतलब क्या है, के का मतलब अपन को पहले ही पता है हज़ार होता है और कोई मतलब नहीं होता। तो क्या कह रहे हैं, ऊपर नीचे मैं क्या कर रहा हूँ, उसको हज़ार से गुणा कर रहा हूँ। किससे? हज़ार से। और यहाँ से अपने को समझ में आ गया कि उससे भी कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, कर लो भले आप मन मर्जी अपनी। तो ये वाट और आर. अब देखो मैं क्या कह रहा हूँ, हज़ार का मतलब क्या है, के है ना, तो मैं इस हज़ार की जगह क्या लिख रहा हूँ, सिर्फ के लिख रहा हूँ और कुछ नहीं। ये हो जाएगा इंटू के अपॉन एक हज़ार और ये वाट और ये आर. अब अपना काम हो गया, अपने को किलो मिल गया। तो ये जो हज़ार है ये बाकी तीन ज़ीरो से कट जाएगा और हमारे पास क्या आ जाएगा, छियानवे किलो वाट प्रति घंटा। और ये किसका इकाई आ गई हमारे पास, ई या जो एनर्जी या जो कार्य है उसका अपने पास मात्रक आ गया कि भाई यार ये छियानवे किलो वाट आर जो जल रहा है, और एक छियानवे किलो वाट आर को ही अपन क्या कहते हैं, छियानवे यूनिट बोलते हैं। बोले कितना यूनिट जला, बोला इतना यूनिट जला है। तो इस बात को समझना एक बार ध्यान से कि वैसे अपन ये भी याद रखते हैं कि यार किलो को मैं अगर लाना हो तो हज़ार से भाग देना होता है, भाग भाग नहीं, आप अपन को लॉजिक ध्यान रखने की कोशिश करनी चाहिए। फिर भले हाँ जल्दीबाजी में तो अपन सीधा वही करेंगे। अब वो क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि यार एक यूनिट तो कितने का है, तीन रुपए का है। वो एकदम चॉकलेट वाला क्वेश्चन हो गया, कह रहा है यार एक चॉकलेट तो तीन रुपए की है, आपने कितनी चाहिए, छप छियानवे चॉकलेट चाहिए, नाइन्टी सिक्स। तो बोले टोटल कितने रुपए देने पड़ेंगे उसको, तो बोला यार मल्टीप्लाई करके बता दो, इसमें कौन सी नई बात है। तो बोला कि जो 96 यूनिट है, आप इसको पूरे को 96 से मल्टीप्लाई कर दो, 96 यूनिट जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, 96 इंटू तीन रुपये के बराबर, तो हो जाएगा इतना रुपये आपको टोटल जो है वहाँ पर देने पड़ेंगे। तो दोस्तों <laughs> मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, मच्छर मुझे तंग कर रहा है वैसे, तो कोई बात नहीं। तो ये हमारा फाइनल जो है आंसर है। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे और वीडियोस में। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये लॉजिक्स अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे लिख करके बताइए। वो बात और है कि मैं थोड़ा बिजी ज़्यादा रहने लगा हूँ तो मैं रिप्लाई इतना नहीं कर पाता हूँ, लेकिन आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतना मेरे को मोटिवेट दिए हैं। पहले हमारा चैनल डिलीट होकर के वापस इस कदर ऐसा हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, अब मैं वापस से शुरू किया हूँ धीरे धीरे करना। सो आप प्लीज़ नीचे लिख करके बताइए कि आपको ये सब कुछ कैसा लग रहा है और कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो मिलता हूँ आपसे और।